देखना शुरू कर चुके हैं The Debate. बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में राज्यसभा की 10 सीटों पर महामुकाबला चल रहा है और अब से थोड़ी देर बाद कौन जीत रहा है इसका ऐलान होने वाला है। 10 सीटें, 11 प्रत्याशी, तीन सौ छियानवे एम एल एज, जिनमें तीन सौ पंचानवे के वोट पड़े हैं और फैसला थोड़ी देर में आने वाला है। क्रॉस वोटों की बहार है UTTAR PRADESH में इस बार और चुनाव बड़ा दिलचस्प हो गया है। आज की चर्चा इसी विषय पर। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH के नेताओं की अंतरात्मा कब जाग जाए इसका कोई ठिकाना नहीं। UTTAR PRADESH में विधायकों की और हमारे यहाँ के नेताओं का कि जो अंतरात्मा है इसका परमात्मा से कब मिलन हो जाए कोई ठिकाना ही नहीं है। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ कि अंतरात्मा जगी और राजनीतिक परमात्मा मिले। दरअसल हमारे विधायक इतने धर्मात्मा हैं कि वो हमेशा एक अच्छी आत्मा की तलाश में रहते हैं। अच्छी, सुखद, समृद्ध और स्वस्थ आत्मा हमेशा उन्हें चाहिए होती है। इस बार भी जब राज्यसभा के वोट पड़ने थे, और आत्मा कब जगती है? जब वोटिंग पड़नी होती है, निर्विरोध होता है तो सबकी आत्मा सो जाती है और चुनाव आते ही आत्माएं जागृत होती हैं, जाप करने लगती हैं, आह्वान करने लगती हैं, चिल्लाने लगती हैं, दौड़ने लगती हैं, लिपटने लगती हैं और बाउंड्री कूदकर भागने भी लगती हैं। इस बार बहनों भाइयों कमाल हो गया। हालांकि UTTAR PRADESH में इसके पहले का भी इतिहास है कि कई बार अंतरात्माएं जगी और हमारे धर्मात्मा विधायक परमात्माओं से मिलन के लिए आगे गए, लेकिन इस बार तो कमाल हो गया। कमाल इस दृष्टिकोण में हुआ कि Samajwadi Party के एक, दो, तीन, चार नहीं, सात सात एम एल एज ने अंतरात्मा की आवाज पर भारतीय जनता पार्टी का साथ दिया। Samajwadi Party में यह बहुत बड़ी स्प्लिट है कि उनके इतनी बड़ी संख्या में विधायकों की आत्मा जगी और वो दूसरे दल में यानी BJP में चले गए। आखिर ऐसा क्या हुआ कि ये सात विधायक अपनी पार्टी का साथ छोड़कर चले गए? और ये कोई मामूली एमएलए नहीं है बहनों भाइयों, ये सब के सब बड़े हाई प्रोफाइल, ताकतवर, रसूखदार, राजनीतिक रूप से मजबूत एमएलएज हैं जो Samajwadi Party का साथ छोड़कर उधर गए हैं BJP की तरफ। अब यानी BJP के आठवां प्रत्याशी संजय सेठ की जीत सुनिश्चित है, सिर्फ औपचारिक ऐलान शेष है। यानी Samajwadi Party के तीसरे प्रत्याशी आलोक रंजन की हार दीवार पर लिखी हुई है। बहनों भाइयों, इसके डिबेट के पहले भी मैंने आपसे इस बात को कहा था कि Samajwadi Party के पास दूसरे प्रत्याशी को सैंतीस सैंतीस वोट देने के बाद चौंतीस एमएलए बढ़ते हैं, लेकिन इस बार सत्ता पक्ष और प्रतिपक्ष दोनों ने रणनीति बनाई कि सैंतीस से नहीं निकालेंगे, चालीस चालीस वोट देंगे। लिहाजा प्रथम वरीयता के इकतालीस मत मिले दिए गए रामजी लाल सुमन को और चालीस वोट जया बच्चन को अलाट हुए। बचे इक्कीस वोट वो लगाए गए आलोक रंजन के साथ। इसी तरह संजय सेठ के पास भी चालीस, उनतालीस, अड़तीस इस तरह एमएलए अलाट किए BJP ने और संजय सेठ के पास प्रथम वरीयता के थे 21 मत। और यहीं शुरू हुआ खेल। सात एमएलए Samajwadi Party के, उनका वोट गया प्रथम वरीयता का संजय सेठ को। गायत्री प्रजापति की पत्नी जो अमेठी की विधायक हैं वो गैर हाजिर। गैर हाजिर को भी मदद ही माना जाता है क्योंकि उसका वोट नहीं गिना जाएगा तो आगे काम बन जाएगा, यानी अपोजिशन वाले को वोट नहीं मिलेगा। लेकिन Samajwadi Party ने भी खेल करने में कमी नहीं की। इधर से नुकसान हुआ तो भरपाई राजभर जी के घर से हुई। ऐसी चर्चा है, एक का तो कंफर्म है, दूसरे पे डाउट है, पर ऐसी चर्चा है कि एक या दो एमएलए ने, एक का कंफर्म है, लेकिन ऐसी चर्चा है कि एसबीएसपी के दो एमएलए ने क्रॉस वोट करके Samajwadi Party के तीसरे प्रत्याशी को वोट दिया है। यानी कुल टोटल क्रॉस वोट कितने हुए? नौ। Samajwadi Party से जो BJP में गए वो कितने हैं? सात। और दूसरे दलों से सपा में कितने गए? अधिकतम दो, कम से कम एक कंफर्म्ड है, और एक वोट गैर हाजिर। तो ऐसा क्या हुआ कि मनोज पांडे, राकेश प्रताप सिंह, अभय सिंह, विनोद चतुर्वेदी, पूजा पाल, इनके जैसे हाई प्रोफाइल एमएलएज अपनी पार्टी के साथ छोड़कर गए। हालांकि उनका कहना है कि अंतरात्मा की आवाज पे गए हैं, पर बच्चा बच्चा जानता है कि अंतरात्मा का मतलब क्या होता है। लेकिन इनको जाकर वहां मिला क्या? क्या एंटी डिफेक्शन लॉ इन पर लागू होगा? क्या इनकी सदस्यता जाएगी या भारतीय जनता पार्टी अब इनकी सदस्यता की रखवाली करेगी? पर यह तय है कि इस पूरे ऑपरेशंस में भारतीय जनता पार्टी अपना आठवां प्रत्याशी जिताने में कामयाब रही बहनों भाइयों, और राजनीति में इसी को कहते हैं achievement by hook by crook. बहुत लोगों को याद नहीं होगा, पर BJP ऐसा करती है, कोई अकेली पार्टी नहीं है। UTTAR PRADESH में जितनी भी ताकतवर सरकारें रही हैं, सबने मौका मिलने पर यही किया है। अच्छे अच्छों को खदेड़ा है, अच्छी अच्छी पार्टियों को तोड़ा है, अपनी मनमर्जी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, राज्यसभा और एमएलसी चुनवाए हैं। इस बार ताकत है BJP के पास और देने के लिए भी किसी के पास कुछ है तो BJP. मैं एक चीज को लेकर जरूर आश्वस्त हूं UTTAR PRADEsh के नेताओं के बारे में और खास तौर पर एमएलएज और एमपीज के बारे में। एक दो अपवाद को छोड़ दें, एक दो अपवाद को छोड़ दें तो UTTAR PRADEsh के एमएलएज को आप एजेंसी से नहीं डरा सकते। इसलिए यह संभावनाएं कम है कि एजेंसी के डर से गए होंगे। UTTAR PRADEsh के नेता बड़े राजनीतिक हैं, ये अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट को वॉच करते हैं। अगर इनका पॉलिटिकल इंटरेस्ट फुलफिल है तो ये जाएंगे।
ये किसी एजेंसी वाले डरने वाले नहीं है, लेकिन इसमें एक मैं राइडर लगा रहा हूँ, कुछ एक अपवाद को छोड़कर, जिनका बहुत आपराधिक इतिहास हो, जिनके पीछे पुलिस एसटीएफ लगी हो, वो अलग विषय है। लेकिन जो राजनीतिक लोग हैं उनको एजेंसियों के जरिए आप यूपी में दबा नहीं सकते हैं। ये एक पॉलिटिकल स्टेट है, राजनीतिक रूप से जागृत लोगों का राज्य है। दबाना यहाँ थोड़ा कम हो पाता है दूसरे राज्यों के मुकाबले, बिजनेस स्टेट नहीं है ये। तो ये जो गए हैं ये पाएंगे क्या? बहनों भाइयों, इनके पास पाने की अपार संभावनाएं हैं। सामने संसद का चुनाव है, वाई प्लस कैटेगरी की सिक्योरिटी है, चार साल की सरकार का भी कार्यकाल है और भविष्य उनको BJP में दिख रहा है, इसलिए गए हैं। सिंपल सी बात है। बाकी तो बातें सब बहुत तरह तरह की उड़ती रहती हैं, उनकी सच्चाई का तो कोई एविडेंस है नहीं, लेकिन बातें किस्म किस्म की होती हैं। तो इस चुनाव ने किसको क्या सबक दिया, इस पर चिंतन होना चाहिए। और राजनीतिक रूप से ये जो झटका लगा है Samajwadi Party को, ये चुनाव में उसको कितना प्रभावित करने वाला है, इस विषय पर आज हम खुली चर्चा करेंगे। आप कुछ बयान सुन लें, फिर आज की डिबेट को हम आगे बढ़ाएंगे।
राज्यसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने सब कुछ किया है वोट लेने के लिए, और जो लोग गए हैं उनमें साहस नहीं रहा होगा सरकार के खिलाफ खड़ा होने में।
अब ये उनकी हताशा है और Samajwadi Party और विपक्ष का ये चरित्र रहा है कि वो चुनाव में जब उन्हें लिखता है कि पराजय हो रही है तो वो संवैधानिक संस्थाओं के बारे में, इलेक्शन कमीशन के बारे में, पुलिस प्रशासन के बारे में अनावश्यक रूप से टिप्पणी करते हैं। लोकतंत्र में सबको अपना अधिकार है।
तो बहनों भाइयों, आज की परिचर्चा को आगे बढ़ाएंगे। Congress की विधानमंडल दल की नेता आराधना।